वेलकम स्टूडेंट्स तो आज हम पढ़ेंगे और सीखेंगे mobile charger कैसे वर्क करता है। बच्चों, ये वो चीज है जो हम सबसे ज्यादा यूज करने वाली चीज को चार्ज करने के काम में लेते हैं। यस, और वो है mobile फोन। हम mobile फोन सबसे ज्यादा यूज कर रहे हैं आज की तारीख में, आज की डेट में सबसे ज्यादा mobile फोन यूज होता है। और mobile फोन अगर यूज हो रहा है तो उसे बार बार चार्ज करना पड़ता है, और अगर उसे चार्ज कर रहे हैं तो हमें एक charger की रिक्वायरमेंट होती है। और ये charger कैसे वर्क करता है ये हम आज समझेंगे। तो स्टूडेंट्स, आप ही नहीं कोई भी पर्सन इसको समझ सकता है, राइट। तो हमारे घरों में जो सप्लाई आती है वो है, कहलाती है एसी मेंस। मींस हमारे घरों में जो करंट आ रहा है वो सिक्स एम्पियर की वैल्यू का है, और जो वोल्टेज आता है वो 230 वोल्टेज है। अब mobile जो होता है वो बहुत कम करंट और वोल्टेज पे वर्क करता है, राइट। तो उसको इस वैल्यू पर लाने के लिए, एक हाई करंट एसी करंट को एक डीसी करंट पर लाने के लिए हम एक सर्किट का यूज करते हैं जो कि होता है mobile charger में, ठीक है। तो mobile charger, mobile charger जो होता है उसके अंदर एक सर्किट होता है, और वो सर्किट कैसे वर्क करता है ये हम देखेंगे। तो सबसे पहली बात, mobile charger के सर्किट में जब आप उसको सॉकेट में लगाते हैं तो सबसे पहला क्या होता है, एक ट्रांसफार्मर होता है एंट्री पर। ट्रांसफार्मर का क्या काम होता है? ट्रांसफार्मर का ये काम होता है कि वो जो हमारे घरों में जो 230 वोल्ट आ रही है, जो हाई पावर आ रही है, उसको लो पावर पे या लो वोल्टेज पे कन्वर्ट कर देता है। क्योंकि mobile की बैटरीज जो होती है वो 9 वोल्ट या 5 वोल्ट पर चार्ज की जाती है, तो ट्रांसफार्मर उसको क्या कर देता है, कम कर देता है। तो हम यहां पर यूज कर रहे हैं कि स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर, राइट। तो स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर ने उस 220 वोल्ट को कन्वर्ट कर दिया 9 वोल्ट में। उसके बाद एक यहां पर आता है rectifier circuit. Yes, rectifier circuit. ये क्या होता है? क्योंकि हमारे घरों में जो सप्लाई आ रही है सभी जगह पर, जो जितने भी सॉकेट्स होते हैं वो सप्लाई होती है AC current, yes, alternative current. और हमारा mobile जो चार्ज होता है, जितनी भी तरह की बैटरीज चार्ज होती हैं वो होती हैं डीसी करंट पर, डायरेक्ट करंट पर। तो एसी को डीसी में कन्वर्ट करने का काम कौन करता है? रेक्टिफायर सर्किट। और यहां पर यूज किया जाता है ब्रिज रेक्टिफायर, जिसमें चार डायोड होते हैं और वो डायोड बनाते हैं ब्रिज रेक्टिफायर, और इस तरीके से एसी को डीसी में कन्वर्ट किया जाता है। अब एसी को डीसी में कन्वर्ट करने से पहले उसे क्या करा गया? ट्रांसफार्मर के थ्रू स्टेप डाउन, ठीक है। स्टेप डाउन करने के बाद उसे कन्वर्ट कर लिया गया है एसी से डीसी में, राइट। अब इसके बाद भी अगर वो ज्यादा वोल्टेज आ रहा है डीसी में, तो उसको फिक्स वोल्टेज में कन्वर्ट करने के लिए वोल्टेज रेगुलेटर आईसी यूज करी जाती है। यस, वोल्टेज रेगुलेटर आईसी, ठीक है। तो उसको रेगुलेट करके फिक्स वोल्टेज में कन्वर्ट कर दिया जाता है, जो कि सिंपली 7805 और इस तरह की कुछ आईसीज होती हैं जिससे हम एक स्टेबलाइज्ड या एक फिक्स वैल्यू का वोल्टेज आउटपुट में निकाल देते हैं। अब करंट और वोल्टेज की वैल्यू उसी आधार पर हो जाती है, उसी तरह से हो जाती है जो रिक्वायरमेंट हमारे mobile के charger की है। तो राइट, यही रेटिंग्स जो होती हैं mobile पर भी हम देख सकते हैं बच्चों। तो सबसे पहली बात, mobile पर जब आप रेटिंग्स देखेंगे तो इनपुट और आउटपुट, तो इनपुट में आप देखेंगे कि 220 वोल्ट होगा और जो करंट होगा वो 6 एम्पियर का हमारे घरों में आता है। आउटपुट में जो देखेंगे हम, आउटपुट में जो रेटिंग्स रहती है बच्चों, वो जनरली नॉर्मल जो charger होता है उसमें simply 5 volt and 2 ampere generally लिखा रहता है 5V and 2A, जैसा कि आप देख सकते हैं इमेज में दिखाया हुआ है आपको यहां पर। तो आउटपुट में मतलब 5 वोल्टेज पे वर्क करेगा और करंट कितना चाहिए, 2 एम्पियर्स का करंट चाहिए, ठीक है। तो यही काम हमारा mobile का charger कर रहा है कि 220 वोल्ट एसी को 5 वोल्ट डीसी में कन्वर्ट कर रहा है, राइट। और करंट कितना, जितना mobile के charger को चाहिए। फास्ट charger होते हैं आजकल यूज किए जाते हैं, तो उनको ज्यादा करंट की रिक्वायरमेंट होती है, वो 9 वोल्ट 3 एम्पियर के करंट पे वर्क करते हैं, राइट। तो आज हमने देखा कि mobile का charger कैसे वर्क करता है। तो बच्चों केवल mobile का ही charger नहीं, जितनी भी तरह की बैटरीज जो चार्ज करी जाती हैं, बैटरी charger का सर्किट भी बिल्कुल इसी प्रिंसिपल पर वर्क करता है, ठीक है। ओके बच्चों, तो आगे नई नई चीजें सीखेंगे इसी तरह के Intresting Facts. तब तक के लिए बाय।